सो दोस्तों, आप लोग कैसे हो? आशा है कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। सो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अब जो पेपर होगा Geography का पेपर होगा, तो ऐसे में आप सभी के लिए लेके आए हैं क्लास 12th Geography यानी कि भूगोल के वैसे वायरल ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो कि आपके बोर्ड परीक्षा में छपने वाला है। जहां दोस्तों आप लोग बिल्कुल सही देखें, बिल्कुल सही सुने, इस पेपर से आपके बोर्ड परीक्षा में सीधे प्रश्न देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जो भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखें, कोशिश करें कि सभी प्रश्न को याद कर सके, क्योंकि इस वीडियो में जो भी प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आप लोग याद कर ले। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके सारे प्रश्न को देखते हैं। इससे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो एक लाइक जरूर कर दे, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि और भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख सके। सो दोस्तों, आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह के वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, सारे प्रश्न को अच्छी तरह से देखते हैं, तो आप लोग याद कर ले सभी प्रश्न को। आपके स्क्रीन पे आपका पहला प्रश्न है, बोकारो इस्पात केंद्र किस राज्य में स्थित है? सो दोस्तों, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है बोकारो इस्पात केंद्र किस राज्य में स्थित है। नीचे चार ऑप्शन दिया है, इसका आंसर आप लोग जानते हैं तो कमेंट करके बताइए। इसका राइट आंसर की हम बात कर ले तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ग है, झारखंड में स्थित है। तो एक का राइट आंसर ऑप्शन ग है। अगले प्रश्न दो नंबर है, भारत में विश्व की कुल जनसंख्या के कितने प्रतिशत लोग बसते हैं? सो दोस्तों, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है भारत में विश्व की कुल जनसंख्या के कितने प्रतिशत लोग बसते हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ख है, 16% जो कि लोग है वह बसते हैं। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, तीन नंबर प्रश्न है, झरिया कोयला क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? सो आप लोग कमेंट करके बताइए झरिया कोयला क्षेत्र किस राज्य में स्थित है। इसका राइट आंसर की हम बात कर ले तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन घ है, झारखंड में स्थित है। तो तीन का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न चार नंबर है, तेलंगाना राज्य की राजधानी है। सो दोस्तों, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है तेलंगाना राज्य की राजधानी है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ख है, हैदराबाद। तो दोस्तों चार का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न पाँच नंबर है, 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनघनत्व सबसे अधिक है? यानी कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनघनत्व सबसे अधिक है। नीचे चार राज्य का नाम दिया है, आप लोग बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ग है, बिहार होगा। तो दोस्तों पाँच का राइट आंसर ऑप्शन ग है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, छह नंबर प्रश्न है, जमशेदपुर किस प्रकार का नगर है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछ सकता है जमशेदपुर किस प्रकार का नगर है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन क है, औद्योगिक नगर है। तो छह का राइट आंसर ऑप्शन क है। अगले प्रश्न सात नंबर है, सुंदरबन किस राज्य में स्थित है? सो आप लोग कमेंट करके बताइए सुंदरबन किस राज्य में स्थित है। इसका जो राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन ख है, पश्चिम बंगाल में स्थित है। तो सात का राइट आंसर ऑप्शन ख है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर कर दे, ताकि जो भी विद्यार्थी ज्योग्राफी का पेपर देंगे वो भी इस वीडियो को देख सके। सो आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले, ताकि इसी तरह के वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो अगले प्रश्न आठ नंबर है, हरित क्रांति संबंधित है। सो दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछ सकता है हरित क्रांति संबंधित है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन क है, खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है। तो आठ का राइट आंसर ऑप्शन क है। अगले प्रश्न नौ नंबर है, कौन राज्य चीन की सीमा पर स्थित है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कौन राज्य चीन की सीमा पर स्थित है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन यहाँ पे घ हो जा, घ हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश, जो कि चीन की सीमा पर स्थित है। तो नौ का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न दस नंबर है, केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई हरियाली प्रोजेक्ट संबंधित है। यानी कह रहा है कि केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई हरियाली प्रोजेक्ट संबंधित है, किससे संबंधित है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ख है, जल संरक्षण से संबंधित है। तो दस का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न ग्यारह नंबर है, इंदौर पतन किस राज्य में स्थित है? सो आप लोग कमेंट करके बताइए इंदौर पतन किस राज्य में स्थित है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन क है, तमिलनाडु में स्थित है। तो ग्यारह का राइट आंसर यहाँ पे क है। सो दोस्तों आपको बता दें एक एक प्रश्न को आप लोग रट लीजिए, क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आप लोग याद कर लीजिए। अगले प्रश्न बारह नंबर है, अम्लीय वर्षा का कारण कौन है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछ सकता है अम्लीय वर्षा का कारण कौन है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ख है, वायु प्रदूषण। तो बारह का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न तेरह नंबर है, निम्नलिखित में से कौन पेय फसल है, यानी कि पीने वाला फसल है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन हम बात कर ले तो यहाँ पे ग इसका राइट आंसर है दोनों, यानी कि क और ख दोनों, चाय और कॉफी, ठीक है, इसका राइट आंसर। तो तेरह का करेक्ट आंसर यहाँ पे ग हो जाएगा। अगले प्रश्न चौदह नंबर है, भारत में पुनः जनगणना पहली बार कब हुई थी? सो आपसे एग्जाम में पूछ सकता है भारत में पुनः जनगणना पहली बार कब हुई थी। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन क, इसका राइट आंसर है अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में हुई थी। तो चौदह का राइट आंसर ऑप्शन क है। अगले प्रश्न पंद्रह नंबर है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत का जनघनत्व है। तो नीचे चार ऑप्शन दिया है, आप लोग कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ख है, तीन सौ बिरासी व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर। तो पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन ख है।
अगले प्रश्न सोलह नंबर है, किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है? सो आप लोग आंसर जानते हैं तो कमेंट करके बताइए किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन क, इसका राइट आंसर है केरल राज्य में जो कि साक्षरता दर सबसे अधिक है। सोलह का राइट आंसर ऑप्शन क है। सो दोस्तों इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं तो चैनल पे सारे वीडियो उपलब्ध है, आप लोग जाके देख लीजिए ताकि आपका तैयारी बेहतर हो सके और आप कल छाप सक, कल अच्छी तरह से पेपर दे सके। सो अगले प्रश्न यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न कह रहा है कि उत्तर अटलांटिक मार्ग जोड़ता है, यानी कि उत्तर अटलांटिक मार्ग जोड़ता है किससे? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन हम बात कर ले तो क इसका राइट आंसर है उत्तर अमेरिका को यूरोप से जोड़ता है। तो सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन क है। अगले प्रश्न अठारह नंबर है, कह रहा है कि भारत में नगरीय आबादी है। सो यहाँ पे देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया है, कह रहा है कि भारत में नगरीय आबादी कितना परसेंट है। तो इसका राइट आंसर की हम बात कर ले तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन क है जो कि इकतीस परसेंट है। अगले प्रश्न चौदह उन्नीस नंबर है, संभावनावाद अवधारणा में किस घटक को महत्वपूर्ण माना गया है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ख है मानवीय घटक को जो कि महत्वपूर्ण माना गया है। तो उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न बीस नंबर है, रांची किस राज्य की राजधानी है? सो आप लोग कमेंट करके बताइए रांची किस राज्य की राजधानी है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन घ है झारखंड राज्य की राजधानी है। तो बीस का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न इक्कीस नंबर है, वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन क है जो कि बिहार में स्थित है। इक्कीस का राइट आंसर ऑप्शन क है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं बाईस नंबर प्रश्न है, किस नगर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? सो आप लोग कमेंट करके बताइए किस नगर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ग है जो कि कोयम्बटूर नगर को जो कि भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। तो बाईस का राइट आंसर ऑप्शन ग है। अगले प्रश्न तेईस नंबर है, बोकारो इस्पात केंद्र है, यानी कि निजी क्षेत्र में है, सार्वजनिक क्षेत्र में है, मिश्रित क्षेत्र में है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ख हो जाएगा जो कि सार्वजनिक क्षेत्र में है। ठीक है, तो तेईस का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चौबीस नंबर प्रश्न है, हॉर्टिकल्चर संबंधित है, हॉर्टिकल्चर संबंधित है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन घ है, फल एवं सब्जी से संबंधित है। तो चौबीस का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं पच्चीस नंबर प्रश्न है, उत्तर भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत क्या है? सो आप लोग कमेंट करके बताइए उत्तर भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत क्या है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ख है नहर है। तो पच्चीस का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न छब्बीस नंबर है, निम्नलिखित में कौन बागानी फसल नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन घ है, जो कि मक्का। तो 26 का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न 27 नंबर है, निम्न में से कौन परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन घ है, जो कि उपरोक्त सभी, ये सभी क्या है, जो कि परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। तो 27 का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो अठारह नंबर अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, धारावीन धारावी मलिन बस्ती किस नगर में स्थित है? यानी कह रहा है कि धारावी मलिन बस्ती किस नगर में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन हम बात कर ले तो ख इसका राइट आंसर है मुंबई में स्थित है। तो 28 का राइट आंसर ऑप्शन ख इसका करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों आपको बता दें इस पेपर में क्लास 12 Geography यानी कि भूगोल के टोटल 28 ऑब्जेक्टिव प्रश्न थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे सही सही जरूर कमेंट करें। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी जरूर, ये भी जरूर कमेंट करें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर करके जाइएगा और साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि जो भी विद्यार्थी पेपर देंगे इस सब्जेक्ट का वो भी इस वीडियो को देख सके। सो आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह के वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। साथ में पेपर शुरू होने से जो पहले क्वेश्चन पेपर जो मतलब कि यानी पेपर वायरल होता है वह लेना चाहते हैं तो आप लोग हमारे WhatsApp group, Telegram group से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।